गुड इवनिंग छात्रों, मैं आपका व्यवसायिक शिक्षक दीपक सिंह और आज चूँकि पाँच पेपर मैंने आपको वीडियोस दिए हैं कुछ Pre board preparation के लिए और क्लास में जो जैसी व्यवस्था होगी कॉलेज की वैसा किया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल तो हमारे हर साल जो उन्नीस हमने किया था, आज भी कर रहे हैं। और आप लोगों का लाइक और थोड़ा कमेंट ज़रूर किया करिए कुछ पूछने के लिए। तो अच्छा लगता है, बताने में अच्छा भी लगता है और आप समझ सकते हैं थोड़ी खुशी मिलती होगी। और इसी यूट्यूब से मैंने कुछ सब्सक्राइब ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये निस्वार्थ आपके लिए। तो आइए देखते हैं सामान्य आधारिक विषय जो आपका आधारिक है। देखिए आधारित तो नहीं है, क है। तो सामान्य आधारिक विषय में जो आपका सौ नंबर का होता है, इसमें खंड क ख दो होते हैं। तो क में आपका पर्यावरण शिक्षा, ग्रामीण विकास और उद्यमता का विकास खंड ख में। मतलब उद्यमता का विकास मतलब कि आप अपना विकास कैसे करेंगे। तो उसमें बहुत सी चीज़ें आती हैं, आप दुकान करके कर सकते हैं, आप तैयारी करके नौकरी करके कर सकते हैं, आप एनसीसी करके भर्ती होके कर सकते हैं, तमाम चीज़ें। तो चलिए आइए देखें इसमें क्वेश्चन क्या-क्या आ सकते हैं, एक संभावित क्वेश्चंस क्या आ सकते हैं। तो आइए देखते हैं पर्यावरण एवं ग्रामीण विकास। पहला क्वेश्चन है कि पर्यावरण का अर्थ समझाएँ एवं इसकी आवश्यकता। अच्छा, इसमें एक चीज़ ये है कि सारे सभी प्रश्न करने हैं, अठारह उन्नीस क्वेश्चंस रहते हैं, वही तीन आवर तीन घंटे का समय, सौ नंबर का ये पेपर होता है। और अठारह उन्नीस क्वेश्चन के साथ में तीन चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसको तीन पेज में लिखा जाता है, तो थोड़ा सा आप उसमें हेडिंग डाल डाल के लिखें। और बाकी जो क्वेश्चंस होते हैं वो एक पेज में पाँच लाइन, दस लाइन, दस लाइन जैसा नंबर रहता है उस तरह का उस आप उत्तर दें उसका। तो जैसा नंबर है, जैसा पैसा वैसा दाम, वही बात होती है। यहाँ भी आप थोड़ा सा व्यवसायिक बनिए, जैसा नंबर रहेगा वह इतना ही आप उत्तर भी दीजिए, पाँच लाइन दस लाइन में अगर नंबर लायक रहे और बड़ा प्रश्न रहे तो तीन पेज में उसका उत्तर दीजिए जो आता है। पिछले वीडियोस में आप देख भी सकते हैं, मैंने सामान्य आधारित विषय पे बनाए भी हैं वीडियोस। तो पहले पर्यावरण का अर्थ समझाएँ एवं इसकी आवश्यकता महत्व पर प्रकाश डालें। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस पर आप आराम से तीन पेज लिख सकते हैं। पर्यावरण को आप जानते हैं, आपके गांव का पर्यावरण, आपके पृथ्वी का पर्यावरण, ओजोन परत आपको घेर के रखी है। तो पर्यावरण बेसिकली वो है परिधन आवरण, मतलब आपके घर में जो आपके माता पिता हैं वही आपके पर्यावरण है, आपके भाई बंधु हैं जो वही आपके पर्यावरण, जो आपका पड़ोसी है वो भी आपका पर्यावरण है। तो आप उनके साथ कैसा व्यवहार रखते हैं तो वो आपका एक पर्यावरण अलग से बनता है। भगवान का बनाया प्राकृतिक पर्यावरण है, कुछ जो नल, जो नदी हैं, झील हैं, ये सब चीज़ें हैं। तो ये सब मैंने आपको दिए भी हैं।
पेज में भी और वीडियोज़ में भी आप सुनेंगे तो आप खुद अपने कुछ अपना भी दिमाग ला के लिखें एवं इसकी आवश्यकता आवश्यकता बहुत ज़रूरी है क्योंकि पर्यावरण अगर हवा नहीं साफ़ रहेगी तो वही सब देख रहे हैं आजकल कोरोना आई है। महत्व पर भी प्रकाश डालें क्योंकि इसका महत्व बहुत ज़रूरी है। पर्यावरण हमको अपने अगल बगल अपने घर में, परिवार में हर जगह सही रखना चाहिए, साफ़ सफ़ाई रखनी चाहिए, जिस पर आज आज तो बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है। खैर, इसको तीन पेज में हमको लगता है आप लिख ले जाएँगे। पर्यावरण की समस्याओं के नाम बताइए। अब बताइए पर्यावरण की समस्याएँ क्या हैं? वही जो फैक्ट्री हैं आपकी, जो कचरा नदी में बहा दे रही हैं, धुआँ ऊपर निकाल दे रही हैं, गाड़ियाँ जो हम लोग चला रहे हैं जिससे जो निकल रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, वो भी हमारी समस्या है। तो तुम उद्योग हमारी समस्या है, बढ़ाना भी है, विकास भी करना है, दोनों ये समस्याएँ हैं आपकी। और व्यवसायिक जोखिम क्या है? तो जोखिम क्या है इसके प्रकार बताएँ तो दो तरह के होते हैं। मैकेनिकल जोखिम हो सकती है, आपकी मशीन टूट जाए, या हो सकता है आपका मतलब जो आपने इलेक्ट्रॉनिक्स अगर दुकान खोल रखी है तो हो सकता है आपका सोल्डर टूट जाए और ग्राहक कभी ना आए, तो ये सब जोखिम होती है। तो ऐसा नहीं होता है, अगर आपने सही ढंग से सही जगह दुकान खोल रखी है तो एक आध दिन जोखिम हो सकता है। तो ये इसी को जोखिम कहते हैं व्यवसायिक। और पर्यावरण संरक्षण से क्या मतलब है? जैसे वही तालाब वालाब बना के मछलियों को आप पालते हैं तो उसमें जो है पर्यावरण का एक तरह से आप संरक्षण करते हैं। तो पर्यावरण संरक्षण यही है कि थोड़ा कोयला वोयला कम जलाएँ और कार्बन डाइऑक्साइड का थोड़ा कम करें, वन लगाएँ, वृक्ष लगाएँ, ये सब काम करना, ये ये समझते हैं। व्यवसायिक सुरक्षा क्या है? आजकल हर कॉलेज में आप देखे होंगे कि जो है आपको अग्निशामक यंत्र लगे हुए हैं और जो है इस तरह से आप अपने दुकान की व्यवसायिक सुरक्षा भी रखेंगे, ताला का भी इंश्योरेंस वगैरह सारा चीज़ करा के, तो वो आपकी व्यवसायिक सुरक्षा रहेगी। तथा प्राथमिक चिकित्सा क्या है? प्राथमिक चिकित्सा वही जैसे कोई पेड़ से गिर गया या वो उसको करंट लग गया तो उसको तुरंत उठा के अस्पताल पहुंचा देना, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ट्रीटमेंट देना, डॉक्टर बन के काम नहीं करना चाहिए, तो उसको तुरंत नज़दीक के अस्पताल में पहुँचा देना चाहिए। भारतीय संस्कृति में पर्यावरण का महत्व क्या है? तो भारतीय संस्कृति में तो आप जान ही रहे हैं कि पर्यावरण का बहुत ही महत्व है, क्योंकि हम लोग आज भी बरगद की पूजा करते हैं, तुलसी को एक अच्छा पौधा मानते हैं, पूजा करते हैं। तो भारतीय संस्कृति में तो हमको बरगद, पीपल और ये सब चीज़ें, तुलसी का पेड़ आपके घर ही में होगा, शमी भी होगा, तो ये भारतीय संस्कृति में पर्यावरण का बहुत महत्व है। और इस पर भी एक पेज आप दस लाइन लिख सकते हैं, एक पेज बराबर दस लाइन बारह लाइन आप लिखें। और सातवां क्वेश्चन, ग्रामीण विकास से आप क्या समझते हैं? तो देखिए दूसरा आ गया ग्रामीण पर्यावरण के बाद ग्रामीण विकास। तो ग्रामीण विकास आपको प्रधान ही समझा देगा और आप खुद ही गाँव से रहते हैं तो अच्छी तरह जानते हैं। समन्वित ग्रामीण विकास का मतलब है ये है कि इसके अंदर सबको लिया गया है, जिसके अंदर सारे बैंक हैं, उद्योग विभाग है जो ज़िला में, और आपका जो आपके अंदर करने की क्षमता है, आप अपना करना चाहें, जो भी बनाना चाहें, आप इसका वीडियो सुन लेंगे तो समझ जाएँगे। और कुछ वर्तमान योजना है जैसे अभी जो चल रही हैं, जैसे आयुष्मान योजना चल रही है, बहुत तरह की रोज़ पेपर पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगी कई योजनाएँ जो सरकार चला रही है, तो इसको भी आप तीन पेज में लिख सकते हैं। सीमांत और लघु किसान में अंतर बताएँ, आप जानते ही हैं सीमांत किसान वही चार बीघा से ऊपर वाला, लघु चार बीघा से नीचे वाला, तो इसमें अंतर भी आप समझा ले जाएँगे। राष्ट्रीय ग्रामीण मिशन रोजगार कार्यक्रम पर टिप्पणी दें, वही मनरेगा को आप जानते ही हैं, इस पर आप अपनी कुछ भी दस लाइन लिख सकते हैं जो आपने अनुभव किया हो। अपनी लाइन लिखिए, देखिए किताब की लाइन या हमारी लाइन मत लिखिए, अपनी लाइन लिखिए जो आपका अनुभव होगा, उससे आपको अच्छा नंबर मिलता है। कुटीर उद्योग क्या है, तो गाँव का एक आदमी भरका भी अगर बना रहा है तो वो भी एक कुटीर उद्योग है। गाँव का आदमी एक टेंपू भी चला रहा है अगर, तो वो भी एक कुटीर उद्योग उसका है, उसके लिए है। और इसका महत्व और आवश्यकता क्या है, भाई महत्व बहुत ज़रूरी है क्योंकि बेरोज़गारी को ख़त्म करना हमारा उद्देश्य है। और दूसरा इसकी आवश्यकता भी ये है कि आदमी आत्मनिर्भर तो बनेगा, किसी दूसरे से दस रुपया मांगने से बचेगा। तो इस पर भी आप तीन पेज बड़े आराम से थोड़ा ब्लैक और आ, मतलब स्केच उस्केच नहीं, काला नीला डॉट वाली पेन लेके हेडिंग डाल के तीन पेज लिख सकते हैं। और खंड ख में आ जाते हैं उद्यमता का विकास, मतलब आप अपने अंदर का उद्यम कैसे विकसित करेंगे। तो परियोजना क्या है, तो परियोजना का मतलब कि आप कोई प्लान बनाते हैं, जैसे किसानी को ले लीजिए, वो एक धान का एक परियोजना बनाता है कि हमको धान बोना है तो बिया खरीदता है, पैसा जुटाता है, तो हम तरह की बातें करता है जुताई से लेके, तो वही उसी तरह से आप परियोजना बनाते हैं। मान लीजिए कोई एक दुकान खोलने के लिए, एक इलेक्ट्रॉनिक चाहे ऑटोमोबाइल कुछ भी, तो उसको आप कैसे कहाँ उचित स्थान देंगे। तो इसका अर्थ यही है कि मतलब परियोजना के अंदर ये सब चीज़ें ध्यान में रखी जाती हैं। और इस वीडियोस को भी आप सुन सकते हैं, बहुत वीडियो मैंने इस पे दिए हैं। स्वाट क्या है, वही चुनौती, अवसर, अपॉर्चुनिटी, और टी से थोड़ा थ्रेट, डर भी होना चाहिए, डब्लू से वीकनेस, थोड़ी कमजोरी भी होनी चाहिए। तो ये स्वॉट एनालिसिस आपको ये समझा देती है कि एस से स्ट्रेंथ, ताकत भी होनी चाहिए आपके अंदर। तो काम करने में आप जो है आप ही हिम्मत ना हारें, तो ये स्वॉट एनालिसिस आपको समझाती है। नए उद्योगों के स्थापित करने के चरण को भी मैंने समझा रखा है, वीडियोज़ को सुने थोड़ा। प्रबंध का अर्थ बताइए, मैनेजमेंट को आप जानते ही हैं। ए बी सी प्रणाली क्या है, मतलब वही पहले माल जो स्टोर करना है, दूसरा मध्यम स्टोर करना है, और सी जिसको सीधे बेच देना है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं। इंजीनियरिंग लैंग्वेज में तो मैं ए बी सी को एंगल बीम चैनल कहता हूँ, तो खैर छोड़िए इंजीनियरिंग लैंग्वेज को, लेकिन यहाँ ए बी सी प्रणाली आपको, चूँकि उद्योग में आप दुकान में हैं तो सामने सामान वही रखें जो सी वाला जो बिक जाए, और जो जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा, तो वही ए बी सी तीन कैटेगरी में सामान को आपको बांटा गया है। और सफल उद्यमी के गुण बताएँ तो उद्यमी सफल कौन हो सकता है, जो कि थोड़ा सा आ, मतलब दस गुण तो मैंने आपको अपने बोर्ड पे ही लिख के रखे हैं, उसको भी आप देख सकते हैं।
ये क्वेश्चन उसके अंदर भी है, सफल उद्यमी के गुण कौन है? किसी भी दुकानदार का व्यवहार अच्छा रहेगा तो वो या उद्यमी है, एकदम बढ़िया उद्यमी है। कोई किसान अच्छा काम कर रहा है तो उसका ट्रैक्टर वाला फ्री में जोत देता है, फ्री में बिया मिल जाता है, तो वो भी उद्यमी। मैं तो किसान ही को उद्यमी मानता हूँ, आज तक मानता आया, दिमाग में है। और बिक्री और विपणन में क्या अंतर है? बिक्री देखिए, एक बोरा गेहूँ लिए, बाज़ार में गए, बेच दिए तो वो बिक्री हो गई। विपणन क्या है? दवा लिए, झोला उठाए और सौ दुकान घूमे, कंपनी है आपके ऊपर, आपको तनख्वाह दे रही है, तो वो मार्केटिंग हो गई। तो विपणन का मतलब मार्केटिंग और बिक्री का मतलब सेल। बजट क्या है? तो बजट आप अपनी माता जी से पूछ सकते हैं कि पिताजी साल भर में कितना कमाते हैं। तो कोई भी प्रोजेक्ट अगर आप बनाएँगे तो उसमें बजट क्या होता है, तो उसका ए टू जेड, उसका मतलब खर्चा, अस्थाई पूंजी होती है, कार्यशील पूंजी होती है, फिर कर्मचारियों की तनख्वाहें होती हैं, वो कार्यशील पूंजी में आती हैं। तो इन सबको लेके जोड़ के जो किसी प्रोजेक्ट के लिए हम बनाते हैं उसको हम बजट कहते हैं। कर्मचारी का चुनाव या भर्ती आप जो करते हैं, मान लीजिए कोई दुकान आपने खोला, उसमें दो आदमी रखने हैं, तो उसको कैसे उनको उनका इंटरव्यू कैसे लेंगे, उनको समझेंगे कैसे, उनका चुनाव कैसे करेंगे, ये सब चीज़ें आपके ऊपर निर्भर करती हैं। ये नहीं कि रिश्तेदार रख लिए तो रिश्तेदार रखने से काम नहीं चलता। और प्रशिक्षण के महत्व को बताएँ। देखिए, प्रशिक्षण तो हम लोग हम लोगों ने ग्यारह में किया ही है थोड़ा बहुत, और प्रशिक्षण आप किसी भी दुकान पे जाके बैठ जाएँ अगर दस मिनट में तो वो आपको ज़रूर देगा, अगर आप उसके साथ ईमानदारी से बात करेंगे तो। तो प्रशिक्षण से महत्व तो यही है कि आपका, आपके हाथ में एक गुण आ जाएगा। आप टाइपिंग सीख लें छः महीने की तो आपका प्रशिक्षण हो गया, वो भी आपका। कंप्यूटर सीख लें तीन महीने में, वो भी आपका प्रशिक्षण हो गया। तो आर्थिक वृद्धि में उद्यमी की भूमिका बहुत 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 ज़्यादा। एक पेज में दस लाइन में आप इसको भी लिख सकते हैं कि गाँव में कुटीर उद्योग अगर हर आदमी थोड़ा थोड़ा करने लगे तो आर्थिक वृद्धि तो एक गाँव से ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह से उद्यमी जो बड़े बड़े उद्यमी हैं तो वो अगर करते हैं तो उनकी भूमिका बहुत अच्छी होती है, बशर्ते उनकी नीयत साफ़ हो। तो उद्यमी जो है उनकी भूमिका बहुत ही आर्थिक वृद्धि में, आपके देश की आर्थिक वृद्धि में बहुत सहायक है। वैसे किसान ही अगर चाहे तो किसान भी एक बढ़िया उद्यमी है मेरी समझ से। आप इसको अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप मेरी भाषा को पकड़िएगा, आप अपनी भाषा में लिखिए, किताब सामने है, आप पेज भी है आपके ग्रुप में है, तो आप उसको देख के अपने हिसाब से लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अपनी लैंग्वेज रहेगी तो ये लगेगा कि हाँ कक्षा बारह का लड़का लिख रहा है। तो मेरी भाषा को आप क्योंकि बड़ी भी हो सकती है, लेकिन फिर भी आप अपनी भाषा को का चयन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा छात्रों। और छोटे-छोटे और भी क्वेश्चंस हैं, एक आध वीडियोस और भी देने की कोशिश करूँगा इस पर। और बस आपका भगवान भला करे और अच्छे नंबर से पास होइए। इस बार मुझे अस्सी परसेंट चाहिए। तो मेनी मेनी thanks छात्रों, और कल कॉलेज में मिलते हैं।